Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस वीडियो में हम पढ़ेंगे a closer look on Kabir. Sant Kabir के बारे में पढ़ने वाले हैं। Kabir सिंह पे मत पहुंच जाना, गूगल पे भी सर्च करोगे ना तो Kabir, संत Kabir के बाद में Kabir सिंह है, तो वो नहीं पढ़ने वाले हैं हम, ठीक है। अब यहां पे देखो और समझो इस चीज को, इंपॉर्टेंट है ये क्या कि Kabir की जब हम बात करते हैं, संत Kabir की हम बात करते हैं, तो ये एक भक्ति सेंट रहे हैं, ठीक। 14-15 सेंचुरी वाला जो टाइम पीरियड रहा है उस समय में एक बहुत ज्यादा इन्फ्लुएंशियल भक्ति सेंट रहे हैं ये, ठीक, one of the most influential saint. अब क्यों रहे हैं, कैसे रहे हैं, क्या किया है, क्या नहीं किया है, सारा सब कुछ मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं। इससे पहले हम क्या करेंगे, इससे पहले आप खुद सोचो क्या करेंगे, हम कनेक्ट करेंगे टॉपिक्स को। हमने अभी तक क्या पढ़ लिया है, चैप्टर पूरा एक जो ब्रॉड डायमेंशन की बात करते हैं ना हम चैप्टर की, वो चैप्टर ब्रॉड डायमेंशन पे कंप्लीट हो चुका है हमारा। कैसे कंप्लीट हो चुका है, तो हमने भक्ति सेंट्स जो कंट्री के अलग-अलग पार्ट में, सूफीज्म, ठीक है, south India, Maharashtra, northern India, सारा सब कुछ देख लिया है, समझ लिया है, पढ़ लिया है, ठीक है। अब क्या है, अब हमें हमारे पास में केस स्टडी है। Case study in the sense मतलब हम स्पेसिफिकली कुछ भक्ति सेंट्स के लाइफ को देखने वाले हैं। कुछ भक्ति सेंट्स यानी दो भक्ति सेंट्स। तो यहां पे हम Kabir के बारे में पढ़ेंगे, जो आपको इस्लाम और हिंदुइज्म दोनों का एक मिक्सचर देखने को मिल जाएगा कि हाँ, भक्ति सेंट्स जो सूफी सेंट्स के बारे में जैसे पढ़ा ना, तो इस्लाम और हिंदुइज्म के बारे में और सिखिज्म के बारे में नेक्स्ट आ, मतलब जो आपके पास में केस स्टडी होने वाली है या फिर जो नेक्स्ट भक्ति सेंट के बारे में हम पढ़ेंगे, ठीक है, गुरु नानक साहिब के बारे में वहां से जानने को मिल जाएगा। तो अब संत Kabir जो थे, ठीक है, तो संत Kabir की जब हम कहानी पढ़ते हैं तो he was brought up in a family of Muslim julahas और वीवर्स सेटल्ड इन और near the city of Banaras, जिसे आज वाराणसी कहा जाता है। अब देखो क्या होता है, लिखने की कला बहुत जोरदार होती है किसमें, एनसीईआरटी में। He was brought up, brought up मतलब उन्हें वहां पे पाल पोस के बड़ा किया गया है, ठीक है। अब बॉर्न नहीं लिखा है, ठीक है, he was brought up in a family of Muslim. अब क्या है, तो यहां पे देखो एक चीज, ये पहले ये वाला स्टेटमेंट देख लो, we have little reliable information about his life. क्या होता है कि 14-15 सेंचुरी की बात कर रहे हैं हम, Kabir, संत Kabir 14-15 सेंचुरी की बात कर रहे हैं। एग्जैक्ट डेट, डेट जो है वो किसी को नहीं पता है। क्यों? क्योंकि क्या होता है, कोई राजा है, ठीक है, जैसे अब हमें आ, सब पता रहेगा दिल्ली सल्तनत के बारे में, अकबर बाबर के बारे में सब पता रहेगा, लेकिन यहां पे क्या है, यहां पे एक कॉमन इंडिविजुअल ने इस तरह की बातें बोल गया, ठीक है, कि लोगों ने भगवान बना दिया उन्हें, ठीक है। तो उनके बारे में कोई इतनी एग्जैक्ट डिटेल्स नहीं कि कब जन्म हुआ, कहां हुआ, क्या हुआ, कैसे हुआ, बहुत ज्यादा जानकारी नहीं है, ठीक है। तो संत Kabir जो है, इनके बारे में हमारे पास में रिलायबल इंफॉर्मेशन बहुत कम है। यह है कि हाँ, इसके द्वारा ये सुन लिया, उसके द्वारा ये सुन लिया, तो लोगों के द्वारा जो सुना हुआ है उस हिसाब से हमारे पास डेटा है। तो कुछ कहानियां हैं कि एक ब्राह्मण फैमिली में उनका जन्म हुआ था, लेकिन उनको एक टोकरी में, ठीक है, उनकी माताजी ने रख के क्या कर दिया था, आगे पहुंचा दिया था। फिर एक मुस्लिम फैमिली ने उन्हें अडॉप्ट कर लिया। अलग अलग हिस्टोरियंस, कुछ हिस्टोरियंस मानते हैं, कुछ हिस्टोरियंस नहीं मानते हैं, लेकिन इट इज फॉर श्योर कि he was brought up in a family of Muslim Julahas. Julahas मतलब क्या है? A community of weaver. Weaver मतलब क्या है? जो बुनते हैं ना, बुनकर जो होते हैं, कपड़ा बनाते हैं। तो आ, उनकी एक मुस्लिम कम्युनिटी, एक मुस्लिम जुलाहा फैमिली थी, उन्होंने उन्हें क्या किया, पाला पोसा बड़ा किया। अब देखो क्या है, मुस्लिम फैमिली में रहे लेकिन इनके गुरु जो थे तो वो एक हिंदू सेंट थे, रामानंद। तो इनके जो गुरु हैं वो एक हिंदू सेंट रहे, ठीक है, तो गुरु हिंदू सेंट रहे। अब क्या होता है, और ये कहां की बात है, तो वाराणसी जो है, वाराणसी के आसपास पूरा जो एरिया है तो वहां पे ये बड़े हुए हैं। अब उन्होंने बहुत सारी चीजें देखी होगी वाराणसी में, क्या वहां का कल्चर, जैसे आप देखोगे तो हिंदुइज्म से जुड़ा हुआ जो कल्चर है, उन्होंने इस, आप, क्योंकि मुस्लिम फैमिली में पले बड़े हैं तो उन्होंने इस्लाम को भी समझा, ठीक है, तो इस्लाम और हिंदुइज्म दोनों चीजों को समझ के ये बड़े हुए, ठीक। अब how do we get to know about him? अभी अभी ऊपर मैंने क्या बोला कि हमारे पास में ज्यादा रिलायबल इंफॉर्मेशन नहीं है, तो फिर हमें उनके बारे में पता कैसे चलता है? वही चीज कि इनके फॉलोअर्स जो है उनसे जो डिटेल्स मिलती है, उसके बाद में इन्होंने खुद क्या किया है, साकीस और पद लिखे हैं। पद जैसे अब देखो, अभी क्या है कि आप सेवंथ क्लास में हो, आपने पता नहीं पढ़े नहीं पढ़े, शायद हिंदी की बुक में आ गए होंगे, तो दोहे होंगे कबीर के, नहीं भी पढ़े होंगे तो सुने होंगे, जिसमें एक तो बहुत अच्छी तरह से सुना होगा, बहुत पेरेंट्स सुनाते हैं बच्चों को, कौन सा दोहा? तो कल करे सो आज कर, आज करे सो अब, पल में प्रलय हो जाएगी बहुरी करेगा कब, सुना ये दोहा। तो इस तरह के जो पद हैं, ये जो साखीज हैं, तो एक कवि कबीर ने क्या किया है, संत कबीर ने इनका कलेक्शन है, मतलब संत कबीर ने इसी तरह से बहुत आसानी से बहुत बड़ी बात, छोटे से तरीके से एक बहुत बड़ी बात उन्होंने कह दी इन दोहों के थ्रू, ठीक है। और क्या होता है जिसमें जब ऐसे दोहे उन्होंने बताए हिंदी में और कह सकते हैं जो लोकल लैंग्वेजेस है उसमें जब ऐसे दोहे लिखे, ठीक है, तो अब ये सारे दोहों को जब कलेक्ट किया गया तो ये कबीर की साखियां, इस तरह से आपको हिंदी में एक पाठ मिलेगा, ठीक है, कबीर के पद, इस तरह से आपको क्या मिल जाएगा, एक हिंदी में पाठ मिल जाएगा। तो वो सारा सब कुछ आपको यहाँ पे जानने को मिलेगा। उन पद से हमें जानने को मिलता है कि कबीर क्या सोचते थे, क्या सोसाइटी को कैसे देखते थे, क्या उनकी कहानी है। क्लियर है? तो ही compose such sakhis and pads and were sung by wandering bhajan singers. अब क्या इनके जो फॉलोवर्स हैं, तो वैंडरिंग भजन सिंगर्स के द्वारा क्या किया जाता था, तो आ, आ, इनके जो पद होते, इनकी जो साखियां होती तो उन्हें गाया जाता था, सुनाया जाता था। बड़ा हुआ तो क्या हुआ, जैसे पेड़ खजूर, ठीक है, पंथी को छाया नहीं, फल लागे अति दूर। तो अब ये क्या है, इन्होंने एक कोडिंग बना दी एक तरह से कि बड़ा हुआ तो क्या हुआ, जैसे पेड़ खजूर पंथी को छाया नहीं, मतलब जो रोड पे से निकल रहा है उसको छाया नहीं मिलती। खजूर का पेड़ देखा आपने, डेट पाम्स का, कोई पत्ते भी नहीं होते ज्यादा ज्यादा, और फल भी कितनी ऊपर लगता है उसमें। तो उसी तरह से इंसान के बड़े होने से सब कुछ नहीं हो जाता कि बहुत बड़ा हो गया, पैसे वाला हो गया, उसे कुछ वैल्यूएबल कंट्रीब्यूट करना होगा सोसाइटी में। तो ऐसी क्या है, मतलब बोलते हैं ना कि शब्द के पीछे कुछ छुपी हुई बातें रहती थी उनकी, इस तरह की चीजें वो अपने पद, अपनी साखी के थ्रू क्या करते थे, सोसाइटी में छोड़ के गए हैं। तो some of these were later collected and preserved in Guru Granth Sahib. अब जो कबीर के पद हैं, कबीर के जो साखीज हैं, उन्हें क्या किया गया, देखो हिंदुइज्म और इस्लाम दोनों रिलीजन को इन्होंने देखा, बहुत क्लोजली देखा। इनके गुरु जो थे हिंदू थे, इनकी फैमिली जहां पे पले बड़े वो मतलब मुस्लिम फैमिली में पड़े बड़े, इस्लाम को उन्होंने समझा। अब क्या है कि इनकी जो टीचिंग्स थी उन्हें गुरु ग्रंथ साहिब में, गुरु ग्रंथ साहिब मतलब सिखिज्म, ठीक है, तो सिख रिलीजन में क्या किया गया है, फॉलो अडॉप्ट किया गया है। फिर जैसे पंचवानी है, बिजाक, बिजाक मतलब इनकी खुद की बुक जो है, तो इनके मतलब जो खुद की बुक इन द सेंस इन्होंने खुद नहीं लिखा, जो इनके फॉलोअर्स हैं, ठीक है, इनके जो फॉलोअर्स हैं बाद में तो उन्हें कबीर पंथी कहा गया। क्या होता है, हिंदुइज्म एक बहुत ब्रॉड सेंस में आप रिलीजन देख रहे हो, तो जैसे हमने लिंग लिंगे लिंगायतिज्म देखा, ठीक है, उसके बाद में आपने जैसे देखा होगा क्या, तो यहां पे आप कबीर पंथ की बात कर रहे हो, ठीक, तो ऐसे अलग अलग सेक्ट निकलते चले चले जाएंगे, ठीक है। तो वही चीज क्या है कि जो इनके फॉलोअर्स थे उन्हें क्या कहा, कहा गया, कबीर पंथी कहा जाने लगा, ठीक है। जो आ, आ, संत कबीर के आ, कह सकते हैं कि आइडियाज, ठीक है, उनके आइडियल्स को, उनके टीचिंग्स को फॉलो कर रहे हैं, तो वो उन्हीं को क्या मान रहे हैं, भगवान मान रहे हैं एक तरह से, तो कबीर पंथी हो गया। तो उन्होंने क्या बुक बना दी, बिजाग बना दी। फिर जैसे क्या है, पंचवानी है, तो पंचवानी भी क्या है, पंचवानी भी एक तरह की एक ऐसी बुक है जिसमें आप देखोगे पंचवानी से गुरु ग्रंथ साहिब में क्या लिए गए हैं, वर्सेस लिए गए हैं, साखी ये जो पद है ये लिए गए हैं, दोहे लिए गए हैं। अब पंचवानी में फिर आपको यहाँ पे क्या है, आ, मैंने जैसे आपको भी पिछले वीडियो में बताया था क्या कि यहाँ पे आपको संत रैदास के बारे में जानने को मिलेगा। संत रैदास और जो रविदास और कबीर हैं, संत कबीर, ये दोनों क्या है, गुरु भाई है। गुरु भाई मतलब क्या होता है, तो वो डॉन वॉन मत समझ लेना, गुरु भाई यानी दोनों के गुरु एक ही हैं, रामानंद। क्लियर है? तो इस तरह से आपको ये सारी चीजें देखने को मिलेगी। तो पंचवानी में आपको उनके बारे में जानने को मिल जाएगा। क्लियर है? रविदास के भी टीचिंग्स देखने को मिल जाएंगे और वही गुरु ग्रंथ साहिब में भी आए हैं। तो एक तरह से आप क्या देखोगे, अच्छा जो भी है वो किसी भी धर्म में हो, हमें सीखना चाहिए, समझना चाहिए, सिंपल सी चीज वो है। क्लियर है? ये हो गया इतना संत कबीर के बारे में। अब आप जरा यहां पे देख लो ये चीज, तो रामानंद, ठीक, कबीर, रैदास, वल्लभाचार्य, तुलसीदास, तो ये बहुत से टीचर, सूरदास, तो बहुत सारे सेंट्स के बारे में हम पीछे पिछले वीडियो में पढ़ के आए हैं और ये आपको यहाँ पे समझ में आएगा। सब नॉर्थ इंडिया में ये सेंट्स रहे हैं, प्रोमिनेंट सेंट्स रहे हैं, ठीक है। तो नॉर्थ इंडिया के प्रोमिनेंट सेंट्स रहे हैं। ये मैप मैंने जैसा आपको स्टार्टिंग में बताया था, आप फील कर रहे हो नहीं कर रहे हो कि मैप आपका गाइड होने वाला है। इस मैप को अच्छे से समझ लोगे ना तो मैप के साथ में अपनी कोडिंग सेट कर लेना, आपको चीजें ऐसे रिलेट हो जाना चाहिए कि अच्छा इधर ये है, तो यहाँ पे आप बसवन्ना जो है तो क्या फिलोसफी थी उनकी, ठीक है, किसे फॉलो करते थे किसे नहीं फॉलो करते। जैसे अब यहाँ पे एक चीज बताऊं मैं, तो कबीर के जो गुरु रहे रामानंद, तो रामानंद ने क्या कहा कि वो एक, एक तरह से आ, कह सकते हैं विष्णु भगवान के डिवोटी थे, वो विष्णु भगवान के टुवर्ड्स डिवोशंस रखते थे, लेकिन कबीर ने डिवोशन किसी स्पेसिफिक गॉड के टुवर्ड नहीं रखे। क्या है तो वो निर्गुण भक्ति संत रहे। आगे बताता हूं, चलो देखो तो क्या होता है। Kabir teaching, he rejected the major religious traditions, ठीक है, उन्होंने इस्लाम, हिंदुइज्म सबको रिजेक्ट कर दिया। मेजर रिलीजियस ट्रेडिशंस जो थे उन्हें क्या कर दिया, रिजेक्ट कर दिया। वाई, सवाल ये आता है कि क्यों रिजेक्ट किया? तो उनका यह मानना था सब कुछ कर्मकांड है यहाँ पे, ऐसा कुछ नहीं है। लोग क्या कर रहे हैं, दिखावा ज्यादा कर रहे हैं, धर्म के नाम पे आडंबर ज्यादा कर रहे हैं, ठीक है, बाकी सेल्फ ट्रांसफॉर्मेशन नाम की कुछ चीज नहीं हो रही है। तो यहाँ पे his teachings openly ridiculed all form of external worships of both Brahmanical Hinduism and Islam. Brahmanical Hinduism और इस्लाम दोनों चीजों को उन्होंने क्या किया, क्रिटिसाइज किया, ओपनली क्रिटिसाइज किया। बोला कि यहां पे क्या है कि ट्रू सेंस में क्या होता है, स्पिरिचुअल, स्पिरिचुअलिटी क्या होती है, उस चीज को नहीं बताया जा रहा है, सब कुछ आडंबर है, दिखावा है, ठीक है। He also criticise the pre eminence of the priestly class and the caste system. Caste system से परेशान थे वो, ठीक है, अपर कास्ट लोअर कास्ट। अब क्योंकि देखो वो एक वीवर्स की कम्युनिटी में पले बढ़े ना, तो उन्होंने कास्ट सिस्टम में कास्ट डिस्क्रिमिनेशन को फेस किया, तो इस चीज के अगेंस्ट में उन्होंने कि गलत है ये सब कुछ, ठीक है, ऐसा थोड़ी ना होता। आप कास्ट सिस्टम के हिसाब से लोअर कास्ट के इंसान जो है तो आप क्या कर रहे हैं, उसे डीवैल्यू कर रहे हैं, जो कि गलत है। The pre eminence of priestly class, pre eminence of priestly class के भी अगेंस्ट में थे वो, मतलब कि सिर्फ ब्राह्मणिकल क्लास जो है, जो प्रीस्ट है उनके पास में ज्यादा पावर होना चाहिए, मंदिर भगवान उन्हीं के पास में रिजर्वेशन है, इन सारी चीजों को क्रिटिसाइज किया उन्होंने, ठीक है। ये सारा सब कुछ आया समझ में। तो कबीर की टीचिंग जो थी, तो ही rejected the major religious traditions जो उस समय पे चल रहे थे, क्यों? क्योंकि उन्हें समझ में नहीं आई ये चीजें कि आप एक सोसाइटी का एक सेक्शन जो एक कास्ट के ग्रुप जो है, जो ब्राह्मण जो है वो डोमिनेट कर रहे हैं, ये गलत है, ठीक है। तो द लैंग्वेज ऑफ हिज, अब उन्होंने क्या किया, तो उन्होंने अपना एक अलग तरीका, उन्होंने अपने दोहे के थ्रू क्या सोसाइटी को जो समझा। देखो सिंपल सी चीज है, भक्ति क्या है, भक्ति ये है कि आप एकदम निश्चल मन से, मतलब एकदम बोलते हैं ना प्योर हार्ट से आपको क्या करना है, प्योर हार्ट से चीजों को समझना है, देखना है, जो जैसा है उसे वैसे रहने देना है। तो उन्होंने अपनी पोइट्रीज में क्या किया, सोसाइटी को समझा, सोसाइटी को समझा और बताया, दर्शाया क्या। तो language of his poetry was a form of spoken Hindi widely understood by ordinary people. अब क्या होता था कि सबसे इंपॉर्टेंट चीज क्या है कि क्यों वो लोगों के बीच में पॉपुलर हो गए, तो पहली बात तो बात बहुत सटीक करते थे, चुभती थी लेकिन सच बात होती थी। फिर अगली चीज क्या होता था कि वो बहुत आ, कह सकते हैं लोकल लैंग्वेज में, एक स्पोकन हिंदी जो होती है उसमें अपने दोहे लिखा करते थे ताकि एक ऑर्डिनरी इंसान भी समझ सके, ठीक है। फिर क्या है, at times he used cryptic language. Cryptic language मतलब क्या है कि शब्द शब्द में, जैसे मैंने आपको क्या कहा कि बड़ा हुआ तो क्या हुआ, जैसे पेड़ खजूर, पंथी को छाया नहीं फल लागे अति दूर। तो अब ये उन्होंने कोडिफाई कर दिया, डायरेक्ट किसी बड़े इंसान को नाम लेके पॉइंट आउट नहीं किया कि बड़े इंसान हो जाने से क्या हो जाता, आप दान करो, धर्म करो, लोगों की मदद करो, ये करना चाहिए, लेकिन उन्होंने किसी बड़े इंसान का नाम नहीं दिया, लिया, खजूर के पेड़ के एग्जाम्पल से समझा दिया। तो इस तरह से क्या है कि क्रिप्टिक लैंग्वेज होती थी, कोड में बता देते थे वो चीजों को, जो एट टाइम्स क्या होता था कि it was difficult for the ordinary people to understand the message behind those verses, ठीक है। जो दोहे होते थे उनके पीछे क्या मैसेज है वो समझ नहीं पाते थे, कौन? ऑर्डिनरी इंसान, ठीक है। तो अब क्या होता है, Kabir believed in a formless supreme god. हाँ, फॉर्मलेस सुप्रीम गॉड क्या होता है, मतलब ये निर्गुण भक्ति सेंट थे, मतलब उन्हें मूर्ति पूजा में विश्वास नहीं, उन्हें शिव में विश्वास नहीं, उन्हें अल्लाह में विश्वास नहीं, उन्हें विष्णु में विश्वास नहीं। वो तो बोलते थे कि बस मन चंगा तो कटौती में गंगा, मतलब आप मन से साफ हो तो हर जगह क्या है आपके लिए भगवान है। उस तरह से निर्गुण भक्ति सेंट थे, ये भी ध्यान रहेगा, ठीक है। Kabir drew his followers from among both Hindus and Muslims. हाँ चीज, ये चीज बहुत अच्छी है, मैं आपको बताता हूं एक कहानी। देखो क्या है, तो कबीर के जो फॉलोवर थे ना वो क्या है, हिंदूज और मुस्लिम्स दोनों थे। क्यों? क्योंकि वो इस्लाम भी जानते थे, ठीक है, वो हिंदुइज्म को भी जानते थे, सारी चीजें, और वो जो बातें करते थे तो जो कबीर पंथी है वो हिंदूज भी देखने को मिलेंगे आपको, वो मुस्लिम्स भी देखने को मिलेंगे। अब क्या होता है पता है, इनकी जब डेथ होती है, कबीर जो चीज अपने जीवन भर सिखाते रहे लोगों को क्या कि ये धर्म के नाम पे लड़ना छोड़ दो, ठीक है, सारे धर्म एक समान है, आपको तो अपना मन साफ रखना है, बस लोगों की मदद करना है, ये सारी चीजें करना है। अब क्या होता है, जब उनकी डेथ होती है तो वही हिंदू मुस्लिम जिन्हें वो सिखा रहे थे, वही हिंदू मुस्लिम जो उनके फॉलोवर थे, मतलब हिंदू भी उनके फॉलोवर, मुस्लिम भी उनके फॉलोवर, वो हिंदू मुस्लिम आपस में लड़ने लगे। पता है क्यों? वो बोलने लगे कि कबीर का जो अंतिम संस्कार है, हिंदूज बोलने लगे कि वो क्या है, ए, मतलब कह सकते हैं हिंदुइज्म के हिसाब से हिसाब से क्या होगा कि उनको चिताग्नि दी जाएगी, सारी चीज होगी। मुस्लिम्स बोलने लगे उन्हें दफनाया जाएगा, भिड़ बैठे दोनों हिंदू मुस्लिम। अब देखो क्या है, जिस चीज के बारे में सिखाते गया इंसान जीवन भर, उसी चीज पे फिर लोग लड़ने लगे थे। तो ऐसी लोक कथाएं हैं कि बाद में जब चादर, मतलब जो उनकी कह सकते हैं कि डेड बॉडी थी, तो वो चादर चादर जब हटाई गई ना, तो वहां पे सिर्फ कुछ फूल थे गुलाब के और कुछ नहीं मिला। तो इस तरह से वो डेड बॉडी गायब हो गई। अब ये आप बोलोगे सर आपको किसने बताया, तो लोक कथाएं बस सुनते आए, मैंने सुनते आए, मैंने आपको सुना दी है, ठीक है। तो वही वाली चीज है जो मैंने स्टार्टिंग में आपको बताई थी, क्या कि we have little reliable information, reliable information नहीं, बस अब जो सुनते आए उस हिसाब से मैंने आपको चीजें बता दी है। क्लियर है? तो इसी के साथ हमारा टॉपिक कंप्लीट होता है। अब अगले सेंट के बारे में हम नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे, गुरु नानक साहब के बारे में हम नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में पढ़ेंगे। I hope चीजें यहां तक समझ में आई है। Magnet brains पर क्लास फोर्थ से क्लास ट्वेल्थ तक इसी तरह से सभी सब्जेक्ट, सभी चैप्टर, सभी चैप्टर्स के टॉपिक्स, सब टॉपिक्स, सारा सब कुछ सिस्टमेटिक वे में एक अरेंज फॉर्मेट में अवेलेबल है, जिसे आप क्या कर सकते हैं, बहुत आसानी से पढ़ सकते हैं, समझ सकते हैं, बहुत आसानी से अपना सिलेबस घर बैठे कंप्लीट कर सकते हैं। सबसे मजेदार बात क्या है कि ये सारा सब कुछ आप फ्री ऑफ कॉस्ट कर सकते हैं, सारे वीडियो लेक्चर्स क्योंकि फ्री ऑफ कॉस्ट अवेलेबल है। सिर्फ एक चैप्टर, दो चैप्टर या चार चैप्टर नहीं, सारे chapters free of cost available हैं। जी हाँ, अपने जूनियर्स और सीनियर्स को भी Magnet Brains के बारे में बताइए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then stay connected, keep learning. Thank you, thank you very much.